Hello and welcome friends आज की ये वीडियो रिशित्ता मिश्रा के रेक्वेस्ट पर बना रहा हूँ पूछा इनों ने कि किस तरह से हम एक्सल में ये मर्च क्या होता है मर्च कैसे करते हैं और किस तरह से ये होता क्या है तो देखिए यहाँ पर आपको grid lines दिखाए पड़ेंगे ये grid lines कहलाती है और अगर आप इन्हें off करना चाहते हैं तो यहाँ पर जाकर के और यहाँ से आप off कर सकते व्यू टैप से ठीक है grid line को off करने के और भी तरीके हो सकते हैं लेकर फिलाल आज का ये topic जो है हमारा वो merge को लेकर के है तो merge कैसे करेंगे यही सवाल है तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 2 ठीक है यहाँ पर 2 लिखा हुआ है मैं इसको एक अलग कलर में highlight कर देता हूँ और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 8 तो इसे एक अलग कलर दे देता हूँ तो यह 2 और 8 इन दोनों को हमें merge करना है कैसे merge करेंगे merge करना यानि मिला देना तो मिलाने के लिए आपको क्या करना है पहले तो इन दोनों को selection में ले लिजे easily और home tab में ही आपको दिखेगा merge and center तो यहाँ पर आपको बहुत सारे options दिखाई पड़ेंगे like merge and center, merge across, merge cells और unmerged cells तो क्या हमें centers को merge कराना है या इन दोनों cells को merge कराना है तो अगर आप cells को merge कराना चाहते हैं तो यहाँ पर click करेंगे और फिर यहाँ से ok press करेंगे तो यह देखी cell merge हो गई ठीक है और अगर आप centers को merge कराना चाहते हैं तो यहाँ से center को भी merge करा सकते हैं यह देखिए center merge हो जाएगा तो यह center में यह जो है वो आ जाएगा और यह पूरा जो है दोनों एक ही में मिल जाएगा इसे कहते है merge कराना ठीक है अब यहां से इसको मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ अगर माल लीजिए कि आपको 2 या 3 या 4 या 5 रोज को merge कराना है तो क्या करें तो भी आप यही पर जाएंगे merge cells तो यहां पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह merge हो जाएगा तो आप देखिए यह एक बन गया पूरा merge हो की एक बन गया ठीक है मैं इसे वापिस उसी situation में लेके आ जाता हूँ और फिर एक और हमारे पास दिख रहा है merge across तो इसको भी देखते ह तो यहां पर अगर मैं इन दोनों को select करता हूँ अगर में merge across करता हूँ तो यह दिखिए यहां पर merge across किया तो यह जो है merge तो हो गया लेकिन यह across करके मतलब कहने का मतलब कि यह text का situation देखिए पोजिशन देखिए text यहां पर आ गई ठीक है तो इसे कहते है merge across मैं इसको फिर वापिस से उसे situation में लेकि आता हूँ और अब यहाँ पर मैं इसको merge and center फिर से कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए merge and center किया तो यह center में चला जाएगा यह जो text है वो center में चला जाएगा अब मैं यह चाहता हूँ कि यह जो है unmerged हो जाएगा तो हमें क्या करना है वापिस से यहाँ जाना है और unmerged cell पे click कर देना है तो जैसे click करेंगे तो यह cell unmerged हो जाएगी यह जो merge हुआ था जो मिल गई थी वो फिर से हट जाएगी तो इसे कहते है merge चीक है उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई होगी